दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा रेनेसा, hindi में पुनर्जागरण। इसको एक और नाम से बुलाया जाता है रीबर्थ, यानी फिर से जन्म होना। माना जाता है इटली से इसकी शुरुआत हुई थी और यूरोपियंस को अपनी खुद की ग्रीक और रोमन हिस्ट्री में फिर से इंटरेस्ट आने लगा था। इस टाइम पर आर्किटेक्चर, म्यूजिक, फिलोसफी और लिटरेचर ऐसी फील्ड्स ने बहुत ग्रोथ की थी। अब ये सब चीजें समझ में आती है, लेकिन इसके शुरू होने की वजह क्या थी? आखिर क्यों रेनेसा आया? क्या यूरोप के देश पहले सो रहे थे? क्या उनको अपनी स्ट्रेंथ पता नहीं थी? तो दोस्तों हाँ, ऐसा ही कुछ चल रहा था रेनेसा के शुरू होने से पहले। उस वक्त सामंतशाही चर्च ने और मोनार्की ने, इन्होंने बहुत ज्यादा डोमिनेंस कर रखा था, यानी चर्च ने पूरा राज जमा रखा था। बहुत पावरफुल होता था उस टाइम पर चर्च, और इसी एज को डार्क एज कहा जाता है। और इसी टाइम पर यूरोप में बहुत सारी बीमारियां फैली थी, प्लेग, ब्लैक डेथ। और ऐसे माहौल में लोगों को चर्च पर बहुत भरोसा था। चर्च जो बोलता था सब लोग मानते थे। चर्च नए आइडियाज को पनपने ही नहीं देता था, पलने ही नहीं देता था। कोई अगर नए आइडियाज लाता था तो उसे विचेस बोलकर, मतलब चुड़ैलें बोलकर जिंदा जला दिया जाता था। ये हाल था। लेकिन उस वक्त तक एक चीज हो रही थी यूरोप में, एक चीज हो रही थी, वो था व्यापार। यूरोप व्यापार करता था अरब देशों के साथ में, मसालों का व्यापार, तेल का व्यापार। अब कहानी को ध्यान से सुनना। अब अरब देशों के बीच में और यूरोप देशों के बीच में एक क्रॉस सेंटर था, एक देश था क्रॉस सेंटर, उसका नाम है इटली। इटली से ही सारा व्यापार होता था यूरोप और अरब के बीच में, और इसी वजह से उस टाइम पर इटली अच्छा डेवलप हो गया। दूसरी वजह यह थी कि वहां पर मोनार्की कमजोर थी, यानी राजा रजवाड़े कमजोर थे और व्यापारी बहुत मजबूत था। तो उस वक्त इटली की कुछ सिटीज थी, मिलान, फ्लोरेंस और वेनिस, खासकर कि फ्लोरेंस। ये सारी सिटीज व्यापार का केंद्र बन गई, यानी व्यापार पावरफुल हुआ और चर्च और मोनार्की और ज्यादा कमजोर हो गए। दबदबा व्यापारियों का बढ़ा और इन्होंने ही आर्ट और लिटरेचर को सपोर्ट किया, और इस सपोर्ट को हम पार्टनेज कहते हैं। स्पेलिंग लिख लो, याद कर लो, बेहतर होगा, नाम नोट कर लो। अब दोस्तों एक और नाम है, नोट कर लो, लोरेंजो डी मेडिची। ये इटली का एक व्यापारी था, व्यापारी नहीं बैंकर था। इसने आर्टिस्ट को प्रोटेक्शन दिया। इसको लॉरेंजो दी मैग्निफिसेंट भी बोला जाता है। अब आप बड़ा इंप्रेस हो जाओगे इस आदमी से। ये आदमी मैग्नेट था, मैग्नेट। इसने उस टाइम के ग्रेट आर्टिस्ट जैसे कि माइकल एंजेलो, इन सबको स्पॉन्सरशिप दी। इसी की वजह से, इसी आदमी की वजह से फ्लोरेंस में आर्किटेक्चर की गोल्डन एज आई। आप क्या मानोगे, तीन साल तक माइकल एंजेलो, जो एक बहुत बड़े आर्टिस्ट थे, वो इनकी फैमिली के साथ में रहे, इनके साथ में इनकी डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाना खाते थे और बहुत सारी डिस्कशन करते थे। आप देख सकते हो कि लॉरेंजो किस हद तक दिलचस्पी रखते थे आर्टिस्ट को प्रोटेक्शन देने में, आर्ट में। थे बैंकर, व्यापारी, लेकिन आर्ट में बहुत खर्चा करते थे, पार्टनेज देते थे एक आर्टिस्ट को।
इनफैक्ट इन्होंने अपनी खुद की मेडिची लाइब्रेरी बनवाई, जिसको लॉरेंशियन लाइब्रेरी भी कहा जाता है। रेनेसा के टाइम पर एक विचारधारा बड़ी फ़ेमस हुई थी, ह्यूमनिज्म, जो मानती थी कि सब चीज़ों का सेंटर या स्टार्टिंग पॉइंट इंसान है, चर्च या नोबेलिटी नहीं। और लॉरेंजो ने इस विचारधारा को डेवलप होने में काफ़ी सपोर्ट किया। और अपने साथी फिलोसोफर्स के साथ में इन्होंने प्लेटो के आइडियाज़ को क्रिश्चियनिटी के साथ में मर्ज करने की कोशिश की। और इतना सब करने के बाद 1471 में लॉरेंजो ने जब कैलकुलेट किया तो पता चला कि लगभग उस वक्त उन्होंने six lakh sixty three thousand, छह लाख तिरसठ हज़ार फ्लोरेंस खर्च कर दिए इन सब कामों में। यानी आज के हिसाब से इन्फ्लेशन को ध्यान में रख के कैलकुलेट किया जाए तो लगभग 460 मिलियन डॉलर खर्च कर दिए चैरिटी में, बिल्डिंग्स बनाने में, टैक्स भरने में। मैंने हिस्ट्री में बहुत सारे लोग देखे जो आर्ट को लेकर के इंटरेस्ट रखते थे, लेकिन इनके जैसा कोई नहीं देखा। और इतना पैसा लगने के बाद एक बात जो इन्होंने कही कि मुझे कोई पछतावा नहीं है इस बात का। हालाँकि ज़्यादातर लोग इसे गलत मानेंगे और अपने पैसे को इस तरह खर्च करने के बजाय पर्स में रखना पसंद करेंगे, लेकिन मैं इसे अपने स्टेट के लिए बड़े सम्मान की बात मानता हूं कि पैसा एकदम सही जगह लगा और मैं बड़ा खुश हूं। आज भी लोग जब बहुत दूर दूर से इटली घूमने जाते हैं तो वहां के आर्किटेक्चर के लिए ज्यादातर इनके लगाए पैसे से डेवलप हुआ। आर्किटेक्चर में इटली की बराबरी कहीं भी नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ? उस टाइम पर आर्टिस्ट के लिए इटली जन्नत था। और अब रेनेसा की शुरुआत कैसे होती है मैं आपको बताता हूं। उस वक्त एक घटना होती है, एक कुस्तुनतुनिया नाम की जगह थी, वहां पर पुराना लिटरेचर पड़ा था। ग्रीक और रोमन ज्ञान का खजाना माना जाता है कुस्तुनतुनिया को। उस वक्त इस जगह को टर्की ने आक्रमण करके कैप्चर कर लिया, टर्की का हमला हो गया इस पर। और उस वक्त टर्की के लोगों ने धर्म परिवर्तन करवाना शुरू कर दिए। तो इन लोगों को धर्म परिवर्तन करने नहीं थे, इन्होंने मैन्युस्क्रिप्ट उठाई अपनी पुरानी और यूरोप की तरफ भागे। ग्रीक और रोमन मैन्युस्क्रिप्ट्स को उठाकर जब ये यूरोप की तरफ भागे तो आप अब अंदाजा लगा लो कि सबसे अच्छी जगह इनके लिए कहां पे होगी। इटली। कहां जाएंगे ये लोग? इटली। और इसलिए ये वजह थी कि इटली में सबसे पहले रेनेसा आया। अब बात करें कि क्यों इन लोगों ने आर्ट और लिटरेचर में इतना इंटरेस्ट लिया। भाई मैन्युस्क्रिप्ट्स वगैरह वहां भी पढ़ी थी, यहां भी पढ़ी है, क्या फर्क पड़ता है? उन्होंने लिटरेचर और आर्ट्स में इतना इंटरेस्ट क्यों लिया जब व्यापार अच्छा चल रहा है? जब व्यापार अच्छा चल रहा है तो आर्ट और लिटरेचर में इतना इंटरेस्ट लेने की जरूरत क्या थी? क्योंकि इन्होंने फील किया उस टाइम पर कि अरब देश इनसे ज्यादा प्रॉस्पेरस है अपनी पुरानी चीजों को लेकर। तो इनको फील हुआ कि हमारे पास भी अपना ग्रीक लिटरेचर है, एरिस्टोटल है, प्लेटो है, हम लोग उन्हें स्टडी करना शुरू करेंगे। अब एक इटालियन स्कॉलर थे जिनका नाम आपको नोट करना है, फ्रांसिस्को बैराचुलिनी, ये स्पेलिंग है। इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल था पुरानी मैन्युस्क्रिप्ट्स को जमा करने में। इन्होंने जिम्मेदारी उठाई कि पुरानी क्लासिकल लैटिन मैन्युस्क्रिप्ट जो है, ग्रीक और लैटिन मैन्युस्क्रिप्ट, उनको यूरोप के अलग-अलग हिस्सों से ढूंढ ढूंढ कर लाएंगे। इन अनमोल पांडुलिपियों को, मैन्युस्क्रिप्ट्स को यूरोप बुला चुका है, वो जर्मनी गए, वो फ्रांस गए, वो स्विट्जरलैंड गए, जाने कहाँ कहाँ गए और वहाँ की लाइब्रेरीज में जाकर खोजबीन शुरू की। कहने का मतलब इस इंसान ने खुद को झोंक दिया क्लासिकल वर्क्स को बचाने में, क्योंकि उस वक्त ये सब करना इतना आसान नहीं था दोस्तों, खासकर फ्रांस जैसे देशों में। फ्रांस जैसे देशों की बहुत हालत खराब थी। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसने रोल प्ले किया रेनेसा को फैलाने में, वो थी प्रिंटिंग प्रेस। उस टाइम पर प्रिंटिंग प्रेस को आज हम जियो से कंपेयर कर सकते हैं। जी हाँ, प्रिंटिंग प्रेस ने उस वक्त कुछ वैसा ही काम किया जैसा 2016 में जियो आने के बाद में हुआ। आइडियाज अब एक जगह तक सीमित नहीं थे, वो तेजी से एक जगह से दूसरी जगह तक जाने लगे थे। जियो आने के बाद क्या हुआ, यूट्यूब से बहुत लोगों की जिंदगियाँ बन गई और बहुत लोगों की बर्बाद भी हो गई। वैसा ही कुछ हुआ था चर्चों के साथ में। चर्चों का राज खत्म हो गया, इंडिविजुअल लोगों का राज शुरू हो गया और एक विचारधारा निकलकर सामने आई जिसका नाम था ह्यूमनिज्म। जैसे 2016 से पहले लोगों में इंटरनेट को लेकर भूख थी, वैसे ही प्रिंटिंग प्रेस आने से पहले लोगों को भूख थी नए आइडियाज की, क्योंकि वो तंग आ चुके थे चर्च के धकियानुसी पुरानी बातों से, विचारों से। और प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया था एक जर्मन पेंटर जोहान्स गुटेनबर्ग। इसका नाम नोट कर लो। इस आदमी को एक्सपेरिमेंट करने की वजह से, एक्सपेरिमेंट करने के लिए जर्मनी से बाहर निकाल दिया गया था कि ये प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार कर रहा था, क्योंकि ये एक रेवोल्यूशन की तरह था ना कि प्रिंटिंग प्रेस को एक कॉमर्शियल पर्पस के लिए यूज किया जाएगा। अब रेनेसा तो आ गया, लेकिन एक प्रॉब्लम हो गई यूरोप में। प्रॉब्लम यह हुई कि कुस्तुनतुनिया पर अटैक के बाद में यूरोपियंस का इंडिया जैसे साउथ ईस्ट देशों के साथ में कनेक्शन टूट गया, यानी एक जमीनी रास्ता है सिल्क रूट, आप जानते होंगे, वो बंद हो गया। तो अब क्या करना है, अब दूसरा रास्ता निकालना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी काम की चीजें ईस्ट से वेस्ट में आती थी, जैसे मसाले, तेल और भी बहुत सारी चीजें। और उस वक्त इन्होंने नए रास्ते निकाले, दिमाग पर जोर डाला और उस टाइम पर डेवलप हुई इनकी नेवी। पहले से ये नावों में यात्रा करते थे, लेकिन पहली बार इन्होंने अपनी स्ट्रेंथ को पहचाना और नेवी से समुद्री रास्ते खोजे इंडिया जैसी कंट्रीज में जाने के लिए। सिर्फ इंडिया में नहीं, ये सब जगह गए। ये एक पिक्चर है जो मुझे मिली है उस टाइम के जहाज़ों की। ये लोग जहाज़ों से इंडिया और साउथ ईस्ट देशों में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इन्होंने जाना शुरू किया और फिर दुनिया के नक्शे बनाए। इन्हीं यूरोपियंस ने पूरी दुनिया के नक्शे बनाए। सिर्फ एक जगह को छोड़कर ये सब जगह पर गए। उस एक जगह का नाम था साउथ पोलर कॉन्टिनेंट, यानी अंटार्कटिका। 1492 में क्रिस्टोफर कोलंबस अमेरिका में गए, वास्को डिगामा इंडिया आए और पूरे यूरोप में चीज़ों को जानने और समझने की भूख पैदा हो गई। इंग्लैंड में बहुत बाद में रेनेसा आया था। उस वक्त के फेमस राइटर्स थे William Shakespeare, Christopher Marlowe, Edmund Spenser, Sir Philip Sidney, Sir Thomas More और भी बहुत सारे।
नए नए समुद्री रास्ते खोजे गए, समुद्र से व्यापार बढ़ा और वहीं से कॉलोनीज बनाई गई, स्लेव्स और कच्चा माल लाया गया, इंडस्ट्रीज बनाई गई, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया। तो क्रोनोलॉजिकली पहले इन्होंने सीखा, फिर बाद में रास्ते बनाए, व्यापार किया, पैसा बनाया, वेल्थ बनाई और फिर कॉलोनीज बनाई, फिर पॉलिटिक्स जमाई, स्लेवरी को बढ़ावा मिला और पूरी दुनिया में कैपिटलिज्म को फैलाया, पूरी दुनिया पर राज किया। यहाँ मैं अपनी छोटी सी स्टोरी को रोकता हूँ। बताने को बहुत सारी बातें हैं, कुछ रह गई, कभी और डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।